केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने सीएम केजरीवाल पर हमला बोला। अनुराग ठाकुर ने कहा कि arvind kejriwal पहले कांग्रेस के घोटालों की बात करते थे, लेकिन वो खुद घोटाले के दलदल में फंसे हुए हैं। तो ईडी के समन को लेकर के arvind kejriwal पर हमला बोलने का सिलसिला लगातार जारी है।
जो कांग्रेस के भ्रष्टाचार के खिलाफ उस समय अपनी आवाज उठाने की बात करते थे, आज वो भ्रष्टाचार के दलदल में डूबे हुए हैं। arvind kejriwal जी की पार्टी आम आदमी पार्टी के उप मुख्यमंत्री जेल में है भ्रष्टाचार के चलते, उनके स्वास्थ्य मंत्री 1.5 साल जेल में रहे भ्रष्टाचार के चलते, उनके शराब मंत्री, शिक्षा मंत्री जेल में है, उनके सांसद जेल में है। आखिरकार इनके विधायकों से लेकर सांसदों को जेल क्यों जाना पड़ा? भ्रष्टाचार के चलते। और अराजकता फैलाने का काम, भ्रष्टाचार को बढ़ाने का काम arvind kejriwal जी और इनके राजनीतिक दल ने किया है। और जब जांच होती है तो जांच से भागने का काम करते हैं। ऐसा कोई बचा नहीं जिसको arvind kejriwal की पार्टी ने ठगा नहीं।
तो ईडी के समन को लेकर bjp ने एक बार फिर दिल्ली के सीएम arvind kejriwal पर हमला बोला है। bjp ने आरोप लगाते हुए कहा कि arvind kejriwal खुद को कानून के ऊपर मानते हैं, इसलिए वो ईडी के सामने पेश नहीं होते। विपश्यना और चुनाव उनकी प्राथमिकता है। bjp ने कहा कि इनके गठबंधन के साथ ही कांग्रेस भी मानती है कि दिल्ली में शराब घोटाला हुआ है।
ईडी ने चौथी बार arvind kejriwal को पेश होने के लिए सम्मन दिया है, लेकिन सुना है कि arvind kejriwal इस बार फिर ईडी का सम्मान ना करते हुए, कानून का सम्मान ना करते हुए पेश नहीं होने के लिए कह दिया गया है।
arvind kejriwal को चौथा समन्स इशू हुआ है। arvind kejriwal जो सरगना है, मास्टरमाइंड है शराब घोटाले के, जो पिछले 3 समन्स पर ना जा रहे हैं, ना कोऑपरेट कर रहे हैं और ना बता रहे हैं कि उनकी भूमिका क्या रही है शराब घोटाले में। इसका मतलब साफ है कि पहले समन पर कहा कि स्टार प्रचारक के रूप में मैं बिजी हूं, वहां पर आम आदमी पार्टी को 204 सीट पर डिपॉजिट जब्त हो गई। फिर उसके बाद कहा कि मैं विपासना में बिजी हूं और फिर कहने लगे कि ये वेंडेटा पॉलिटिक्स है। यदि
जी मीडिया संवाददाता जितेंद्र शर्मा इस बड़ी खबर पर हमारे साथ जुड़ गए हैं। जितेंद्र, एक और समन भेजा गया है और मिलियन डॉलर क्वेश्चन यही है कि arvind kejriwal पेश होंगे क्या या फिर से इसे अवैध बता दिया जाएगा?
चंदन, पेश होंगे इसकी उम्मीद बेहद कम है, क्योंकि जिस तरह से arvind kejriwal ने बताया था कि वो पहले 11 और 12 जनवरी को गोवा जाएंगे और अब उन्होंने बताया है कि वो क्योंकि दिल्ली में कोई कार्यक्रम था इसकी वजह से उन्होंने तारीख बदल ली है और 18 और 19 तारीख को वो गोवा जाएंगे और 18 तारीख को ही ईडी ने पूछताछ के लिए arvind kejriwal को बुलाया है। तो इसका मतलब साफ है कि उम्मीद बेहद कम है कि arvind kejriwal इस बार भी ईडी के सामने जाएंगे। अब देखना ये होगा कि इस बार वो अपने जवाब में ईडी को क्या बात बताते हैं, क्योंकि इससे पहले जो 3 सम्मन दिए गए थे उससे पहले सम्मन में उन्होंने कहा कि 3 राज्यों में चुनाव प्रचार के लिए जाना है, दूसरे सम्मन के जवाब में कहा कि विपसना के लिए जा रहे हैं, तीसरे में कहा कि ये जो सम्मन है ये अवैध है क्योंकि उन्हें ये पता नहीं है कि उन्हें किस वजह से बुलाया जा रहा है और किस हैसियत से बुलाया जा रहा है, यानी कि आम आदमी पार्टी प्रमुख, दिल्ली मुख्यमंत्री, गवाह या आरोपी, किस वजह से बुलाया जा रहा है ये साफ नहीं है।
जी ठीक है,
तो अब देखना होगा कि अब चौथी बार जब बुलाया गया है 18 जनवरी को, तो उसके लिए arvind kejriwal क्या जवाब जो है ईडी को देते हैं।
ठीक है, बहुत शुक्रिया जितेंद्र इस पूरी जानकारी के लिए। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को शराब घोटाले को लेकर ईडी ने चौथा समन जारी किया है।
Zee News.